सात के प्रथम पांच गुणजों का औसत क्या होगा? तो सात के प्रथम पांच गुणजों का औसत क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर सात के जब हम प्रथम पांच गुणज लिखेंगे तो उसमें भी समांतर श्रेणी बनेगी और सब में अंतर कितने कितने का होगा, सात सात का ही अंतर होगा, है ना। तो जैसे हमें अंतर से कोई मतलब नहीं है, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। सात के प्रथम पांच गुणज कौन कौन से होंगे? सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस। ये हो गए मेरे सात के प्रथम पांच गुणज। अब हमें क्या करना है कि हमें क्या करना है, इनका क्या करना है, औसत। तो औसत ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, प्रथम अंतिम प्लस प्रथम बटे में दो, तो पैंतीस और सात बयालीस, बयालीस बटे दो मतलब कितना, इक्कीस। करेक्ट आंसर मेरा यहाँ पर कितना होने वाला है, इक्कीस होने वाला है। चल का नहीं रहा। करेक्ट आंसर मेरा यहाँ पर कितना होने वाला है, इक्कीस होने वाला। देखिए अभी मैं एक आपको थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट भी बता देता हूँ। मान लो इन सभी संख्याओं से मैं सात कॉमन ले लूँ तो बचेगा क्या, एक दो तीन चार पाँच। तो average में किसी संख्या का भाग देने से वो संख्या का average आ जाता है नई संख्याओं का, और उसी average में गुणा करने से नई संख्याओं का हमें average आ जाता है। तो चाहे हम गुणा करें चाहे भाग करें, average में कोई वही का वही फर्क पड़ जाता है। जैसे प्रत्येक संख्या से पाँच घटाया तो average भी पाँच कम हो जाएगा, प्रत्येक संख्या में दो का गुणा किया तो average में भी दो का गुणा होगा। अब प्रत्येक संख्या में मैंने सात क्या किया है, यहाँ पर कॉमन लेके इन संख्याओं का औसत देखें तो इन संख्याओं का औसत कितना हो जाएगा, पाँच और एक छः, छः में दो का भाग दिया तीन। अब मैंने क्या किया था, सात कॉमन लिया था, तो तीन में अगर मैं सात का गुणा कर दूं तो average कितना हो जाएगा, इक्कीस। तो करेक्ट आंसर मेरा कितना हो जाएगा, इक्कीस। जब यहाँ पर बड़ी बड़ी संख्याएं दी हुई रहती हैं तो हमें संख्या बनाने की बजाय हम क्या करेंगे, पाँच दिया है तो एक से पाँच कर लेंगे, है ना। जैसे मान लो बोल देता कि सात के प्रथम क्वेश्चन, यहाँ पर आप एक क्वेश्चन को करना कि सात के प्रथम, सात के प्रथम चार सौ तेईस गुणजों का <clears throat> जो है औसत ज्ञात कीजिए। तो चार सौ तेईस गुणजों का औसत ज्ञात करना था, तो मैं क्या करूंगा, सीधे एक और चार सौ तेईस मिलके कितना हो जाएगा चार सौ चौबीस, चार सौ चौबीस का आधा कितना हो जाएगा दो सौ बारह, और उसमें कर लूंगा मैं सात का गुणा, तो मेरा क्या आ जाएगा, आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। अभी नहीं तो मेरे को क्या करना पड़ता, पहले चार सौ तेईस में मैं सात का गुणा करता, अंतिम पद निकालता, फिर उसमें प्रथम पद सात को जोड़ता, फिर उसमें क्या करता मैं दो का भाग देता। तो वहाँ पे संख्याएं थोड़ी बड़ी हो जाती और कम से कम कुछ नहीं तो मेरे पाँच से दस सेकंड मेरे वहाँ पर एक्स्ट्रा लगते, है ना। तो पाँच से दस सेकंड का मतलब क्या है, जी के जी एस के दो क्वेश्चन। हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपनी average की पांचवी क्लास करने वाले हैं। ये शायद हमारी आखिरी क्लास होगी average की, और इसमें हम number system से रिलेटेड क्वेश्चन करने वाले हैं। तो आइए हम वन बाई वन अपने क्वेश्चंस को देखना शुरू करते हैं कि इसमें कौन किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो क्वेश्चन को करने से पहले हमें थोड़ा सा यहाँ पे एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा कि प्राकृत संख्याओं का योग क्या होता है, विषम प्राकृत संख्याओं का योग क्या होता है, सम प्राकृत संख्याओं का योग क्या होता है, उनके वर्गों का योग क्या होता है, उनके घनों का योग क्या होता है, ठीक है। तो हम योग ज्ञात कर लेंगे तो हम उसमें एन का भाग दे देंगे तो सीधे हमें पे क्या पता चल जाएगा, वहाँ पे औसत पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं, एक सबसे इम्पोर्टेंट फार्मूला है यहाँ पर, सबसे इम्पोर्टेंट फार्मूला है यहाँ पर हमारा कि एन पदों का योग। एन पदों का योग क्या होता है, जैसे समांतर श्रेणी जो मैथमेटिक्स बैकग्राउंड के हैं या जो नहीं भी हैं उन्होंने भी कभी ना कभी पढ़ा ही होगा। एन पदों का योग, एन पदों के योग का फॉर्मूला है मेरा N by two A plus L, है ना। तो यहाँ पर पदों के योग का फॉर्मूला इतना है। यहाँ पर ए क्या है हमारा, पहला पद है, ए हमारा यहाँ पर पहला पद है और एल हमारा यहाँ पर अंतिम पद है, एल हमारा क्या है, अंतिम पद है। तो जब मुझे एन योग पता चल गया तो मैं क्या करूँगा, इसमें एन का भाग दे दूंगा तो एन से एन क्या कट जाएगा। तो यहाँ पर एन पदों का average यहाँ पर हमारा क्या होने वाला है, एन से एन कट गया, वन अपॉन में two first term plus last term, है ना, पहला पद धन अंतिम पद बटे दो। तो यहाँ पर एन पदों का हमें average ज्ञात करने के लिए क्या फॉर्मूला हो जाएगा हमारा, पहला प्लस अंतिम पद बटे में दो। लेकिन इसके लिए एक शर्त है कि जो पद है हमारे वो किस में होना चाहिए, समांतर श्रेणी में होना चाहिए, उनके बीच का अंतर क्या है, समान होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया पहला। दूसरा अगर हम देखें, दूसरा अगर हम देखें कि प्राकृत संख्याओं का योग, प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का योग, तो प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का योग का फॉर्मूला है n n plus one upon में टू। ये हो, इसे हमें क्या निकालना है, इनका average. तो average निकालने के लिए क्या करेंगे, हम एन से भाग देंगे तो एन से एन कट जाएगा। तो average का फॉर्मूला क्या बनेगा, एन प्लस वन अपॉन में टू। तो हमें ये फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है, केवल हम किसका फॉर्मूला रखेंगे, योग का फॉर्मूला याद रखेंगे। क्यों? क्योंकि ये हमारा समांतर श्रेणी में भी आता है, सॉरी हमारे number system में भी आता है ये। तो number system में कौन सा फॉर्मूला यूज होता है, एन एन प्लस वन अपॉन में टू, है ना। तो जब हम average निकालना होगा तो सीधे हम क्या करेंगे, इसमें एन से भाग देंगे देंगे तो एन से एन कट जाएगा ना। तो इस तरीके से। और यहाँ पर हमें क्या करना है, योग के फॉर्मूले याद रखना है, औसत के फॉर्मूले नहीं याद करना है। योग के फॉर्मूले हमारे number system में हम हमारे काम आते ही हैं, तो हम अलग अलग फॉर्मूले याद नहीं रखेंगे, हम केवल योग के फॉर्मूले याद करेंगे और उस उन्हीं योग के फॉर्मूले से हम औसत को भी निकाल लेंगे। अब विषम संख्याओं के योग का फॉर्मूला क्या है, एन स्क्वायर। विषम संख्याओं के योग का फॉर्मूला क्या है, एन स्क्वायर। और सम संख्याओं के योग का फॉर्मूला क्या है, एन एन प्लस वन, है ना। और वर्गों के योग का फॉर्मूला क्या है, एन एन प्लस वन Two n plus one और अपॉन में कितना है सिक्स। और यहाँ पर हमारे घनों के योग का फॉर्मूला क्या है, जो हमारे अंकों के योग का फॉर्मूला था उसका यदि हम स्क्वायर कर दें तो वह घनों के योग का फॉर्मूला हो जाता है। तो अंकों के योग का फॉर्मूला क्या था, n ब्रैकेट में n प्लस वन अपॉन में टू। तो घनों के योग का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर, है ना। तो हम एक बार इसको देख लेते हैं फिर से कि <clears throat> अंकों के योग का formula n n plus one upon में टू, विषम संख्याओं का फॉर्मूला एन स्क्वायर, सम संख्याओं का एन एन प्लस वन, प्राकृत संख्याओं के वर्गों का योग n n plus one two n plus one upon में सिक्स, और जो घनों के योग का फॉर्मूला है वो संख्याओं के योग के फॉर्मूले का स्क्वायर, मतलब n n plus one upon में टू का होल स्क्वायर। तो ये फॉर्मूले हैं जो यूज होने वाले हैं और कुछ हम अपना लॉजिक यूज करेंगे और अभी number system पे बेस्ड average k questions को सॉल्व करेंगे। तो आइए हम अपना पहला क्वेश्चन करते हैं आज का कि प्रथम पंद्रह प्राकृत संख्याओं का औसत क्या है। तो प्रथम पंद्रह प्राकृत संख्याओं का औसत ज्ञात करने के लिए हम प्रथम पंद्रह संख्याओं का क्या याद करना पड़े ज्ञात करना पड़ेगा, सबसे पहले उनका योग ज्ञात करना पड़ेगा। तो प्राकृत संख्याओं के योग का फॉर्मूला अभी मैंने बताया क्या है, n n plus one upon में कितना है टू। तो ये हो जाएगा योग का फॉर्मूला। तो औसत का फॉर्मूला करने के लिए क्या करते हैं हम, n से भाग देते तो n से n कट गया। दो सेकंड लगे लेकिन हमें बिना मतलब एक फॉर्मूला याद करने से तो बच गए ना हम। हम क्या करेंगे, n से n को काट लेंगे। तो फॉर्मूला क्या बना, n प्लस वन अपॉन में टू। तो n का मान कितना है यहाँ पर पंद्रह, क्योंकि प्रथम पंद्रह का मान ज्ञात करना, तो n का मान कहाँ ले, कितना ले लूंगा मैं पंद्रह। तो पंद्रह और एक और अपॉन में कितना हो जाएगा दो, तो पंद्रह और एक सोलह, सोलह बटे दो मतलब कितना आठ। तो हमें इसको जब हमारी अच्छी प्रैक्टिस रहेगी तो हम इसको देखते ही सॉल्व कर देंगे कि पंद्रह प्राकृत संख्याएं हैं तो n n n से n कट कटने ही वाला है क्योंकि नीचे n होगा औसत के लिए। तो हमें क्या करना है, n प्लस वन अपॉन में टू। तो n की वैल्यू कितनी है पंद्रह, पंद्रह प्लस वन सोलह, सोलह अपॉन में टू मतलब कितना आठ। तो हम इन क्वेश्चन को क्या करेंगे, ओरल सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रथम पच्चीस प्राकृत संख्याओं का औसत क्या है। तो ये आप लोग ने अभी तक अपने मन में इसका आंसर सोच ही लिया होगा, फिर भी हम देख लेते हैं। प्राकृत संख्याएं कितनी है पच्चीस, तो पच्चीस में एक जोड़ा छब्बीस, छब्बीस का आधा कितना हो गया तेरह, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा तेरह, है ना। n n n plus one upon में कितना टू, और यहाँ पर हमें क्या करना है, n से भाग देना पड़ेगा। ये ये योग आ गया था उसमें n का भाग दे दिया, पच्चीस से पच्चीस कट गया और छब्बीस बटे दो मतलब कितना तेरह। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर कितना हो गया है तेरह। प्रथम सौ प्राकृत संख्याओं का औसत क्या होगा, तो प्रथम सौ प्राकृत संख्याएं हैं तो सौ प्लस वन एक सौ एक और एक सौ एक का आधा पचास दशमलव पाँच। तो करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर कितने होने वाला है, फिफ्टी पॉइंट फाइव होने वाला है ना। तो आप बेसिक से इसको करते जाना।
प्रथम पंद्रह पूर्ण संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो प्रथम पंद्रह पूर्ण संख्याओं का औसत क्या होता है? पूर्ण संख्याएं वो संख्या होती हैं जिसमें जीरो भी शामिल होता है। प्राकृत संख्याएं एक से शुरू होती हैं और पूर्ण संख्याएं जीरो से शुरू होती हैं। तो आप बताइए, जब संख्या जीरो से शुरू हो रही है तो जीरो को यदि हम जब average में काउंट करते हैं तो जीरो की कोई वैल्यू होती है क्या? जीरो किसी संख्या में जुड़े तो योग में कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। जीरो किसी संख्या से घट जाए तो भी हमारे योग पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो जीरो से केवल इतना होता है कि हमारे पदों की संख्या जो है वो कम ज़्यादा होती है, बाकी उसका योग पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा प्रथम पंद्रह पूर्ण संख्याओं का बताना है हमें, तो n का मान कितना होने वाला है? पंद्रह ही होने वाला है, ठीक है। लेकिन जो उसका योग आएगा वो योग में क्या होगा, एक संख्या कम रह जाएगी, है ना। तो यहाँ पर हम कर लेते हैं। देखिए पूर्ण संख्या जब मैं लिखना शुरू करूंगा तो मैं किससे लिखना शुरू करूंगा, जीरो से लिखना शुरू करूंगा। जीरो से वन टू थ्री ऐसे आगे बढ़ूंगा और कहाँ तक बढ़ना है मेरे को, पंद्रह संख्याएं लेना है। तो जीरो को ले चुके हैं हम, तो पंद्रहवीं संख्या कितनी होगी, चौदह होगी। तो अब जब इसमें हम फॉर्मूला लगाएंगे, प्राकृत संख्या है उनका योग ज्ञात करेंगे, तो चौदह तक प्राकृत संख्याओं का योग कितना हो जाएगा, n n plus one upon में टू, और यहाँ पर जीरो भी शामिल है, इसमें मैं जीरो को ऐड करूंगा तो कोई फर्क पड़ने नहीं वाला है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे पंद्रह एन का भाग दे दूंगा, तो एन से एन क्या हो गया, कट गया, तो चौदह बटे दो मतलब वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरी, सात। तो पूर्ण संख्याओं में क्या होता है, जीरो को हम शामिल करते हैं तो वो केवल और केवल एन की वैल्यू को बढ़ाती है, योग में उसके कोई फर्क नहीं पड़ता। हम जीरो को हटा के बाकी संख्याओं को प्राकृत संख्या मान के और उनका योग निकाल लेते हैं, ठीक है। चलिए अभी हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। एक से लेके पांच तक, एक से लेके पांच तक सभी संख्याओं के वर्गों का औसत ज्ञात करें। तो वर्गों के वर्गों का योग का फॉर्मूला क्या है, वर्गों के योग का फॉर्मूला है n, n plus one, two n plus one upon में कितना, सिक्स। अभी हमें ये हो गया कि संख्याओं का योग, अब हम क्या करें, इसमें n का भाग दे दें तो n से n कट जाएगा, तो ये क्या बन गया मेरा औसत, और हमारे पास संख्या कितनी है, पाँच। तो एक से लेकर है, मतलब ये क्या है, ये ये प्राकृत संख्याओं की बात कर रहा है, तो प्राकृत संख्याओं के वर्गों के योग का फॉर्मूला मैंने यूज कर लिया, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, n, n की वैल्यू कितनी होगी, पाँच, पाँच और एक छः, टू एन प्लस वन है ना, तो पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, और बटे में कितना है सिक्स, तो सिक्स से सिक्स क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, तो मेरा औसत कितना आने वाला है यहाँ पर ग्यारह। तो करेक्ट आंसर मेरा यहाँ पर कितना हो गया, ग्यारह। तो हमें वर्गों के योग का फॉर्मूला क्या होता है, n, n plus one, two s, two n plus one upon में सिक्स, और जब हम औसत निकालते हैं तो एन से भाग देते हैं तो एन से एन कट जाता है, तो बचता क्या है केवल n plus one, two n plus one upon में सिक्स, तो ये हो जाता है हमारा औसत। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
एक से लेके दस तक की संख्याओं के वर्गों का औसत ज्ञात करें। तो यह आप अपने मन से करने की कोशिश कीजिएगा, है ना। तो दस तक है तो n की वैल्यू कितनी ले लूँगा मैं यहाँ पर, n की वैल्यू मैं लेने वाला हूँ यहाँ पर, n की वैल्यू हो गई है दस, है ना। तो n, n मतलब दस, n प्लस वन मतलब ग्यारह और टू एन प्लस वन, तो टू एन प्लस वन मतलब कितना, दस दूनी बीस और एक इक्कीस, two n plus one upon में कितना लेना है मुझे सिक्स और इंटू, और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, ये हो गया मेरा यो, योग। अभी मुझे औसत निकालना तो मैं क्या करूँगा, दस का भाग दे दूंगा, एन का भाग दे दूंगा, तो दस से दस कट जाएगा, तो ग्यारह इंटू इक्कीस और अपॉन में छः। तो सीधे सा दिख रहा है मुझे कि जब मैं भाग जा ही नहीं रहा है तो ये दशमलव में आंसर आने वाला है, और मेरे जो तीन ऑप्शन है वो क्या है, पूर्ण संख्याएं हैं, इसलिए यहाँ पर कौन सा ऑप्शन बनेगा, नन ऑफ दीस। बाकी आप 21 में 11 का गुणा कर लेना तो ये लगभग आएगा 21 में 10 का गुणा 210 और 21 231, है ना, 231 अपॉन में कितना हो जाएगा 6, तो ये सिक्स थ्री जा एटीन बचेगा फाइव, सिक्स एट जा फोर्टी एट बचेगा थ्री पॉइंट और ये कितना हो जाएगा फाइव, तो लगभग थर्टी एट पॉइंट के समथिंग इसका average हमारा यहाँ पर आने वाला है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक से लेके तीस तक की संख्याओं के वर्गों का औसत ज्ञात करें। तो पहली बात तो यह है कि जब ये देखो हमें वर्गों का औसत ज्ञात करना और हमें ऑप्शन कैसे दे रखे हैं, छोटे छोटे से ऑप्शन दे रखे हैं ग्यारह पाँच और आठ, तो ये तो आने ही नहीं है, है ना। वर्ग कितने होंगे, तीन सौ का, तीस का वर्ग कितना हो जाएगा नौ सौ, उनतीस का वर्ग कितना होता है, है ना। ऐसे करते हुए सारे सात सौ उनतीस, पाँच सौ चौ-, चौ-, पाँच सौ छिहत्तर, छः सौ छिहत्तर, बड़ी बड़ी संख्या है, उनका औसत निकालोगे तो एक ब-, बहुत बड़ी संख्या आएगी। ऑप्शन यहाँ पर छोटे छोटे से दे रखे हैं, तो सीधी सी बात है यही वाला ऑप्शन हमें टिक करके आगे बढ़ना है। लेकिन फिर भी हम एक बार क्या करते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। तो तीस संख्याएं हैं तो एन की वैल्यू कितनी हो गई तीस, एन प्लस वन इकतीस, टू एन प्लस वन तीस दूनी साठ और एक इकसठ, अपॉन में सिक्स इंटू एन, एन की वैल्यू कितनी है तीस, तो तीस से तीस कट गया, इकतीस में इकसठ का गुणा करके छः का भाग देंगे तो एक पॉइंट में वैल्यू आएगी, गुणा करके छः का भाग दे देना, जो भी आएगा वो इसमें से नहीं है, इसलिए करेक्ट आंसर क्या होने वाला है हमारा यहाँ पर, नन ऑफ दीस, इनमें से कोई नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। एक से पाँच तक के घनों का औसत ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो मैंने बताया था कि घनों का योग कैसे ज्ञात करते हैं हम, संख्याओं के योग का वर्ग कर दो तो घनों का योग आ जाता है। तो संख्याओं के योग का फॉर्मूला क्या है, n n plus one upon में टू, और इसका जब हम वर्ग कर देते हैं तो हमें किसका योग आ जाता है, वो आ जाता है क्यूब का। ठीक है, तो क्यूब का योग आ जाता है। तो हमारे पास कितनी संख्याएं हैं, पाँच, तो पांच संख्याओं में हम लिखेंगे पाँच प्लस वन, पाँच और एक कितना हो जाएगा छः, अपॉन में टू। तो ये क्या हो गया है हमारा, ये हो गया है हमारा योग। हमें क्या निकालना है, औसत। तो हम क्या करेंगे, n का भाग दे देंगे, n मतलब पाँच का भाग दे देंगे, पाँच से पाँच कट गया तो छः बटा दो मतलब कितना, तीन, और इस तीन का जब हम कर लेंगे तो वो इस, इस तीन का स्क्वायर कितना आ जाएगा, नौ। तो प्रथम पांच संख्याओं के घनों का औसत कितना आ रहा है यहाँ पर हमारे, नौ आ रहा है, जो वो इनमें से कोई ऑप्शन नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम अपना यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक से लेकर दस तक के घनों का औसत ज्ञात कीजिए। तो इसको भी वैसे ही कर लेंगे हम। एन की वैल्यू कितनी होने वाली है यहाँ पर हमारी, फॉर्मूला है हमारा n, n plus one upon में टू और इंटू एन, एन से एन कट गया तो हमारा योग का फॉर्मूला बना इतना, तो इसके, इस औसत का फॉर्मूला बन गया हमारा इतना, ठीक है। तो औसत का फॉर्मूला बन गया हमारा एन प्लस वन अपॉन में टू का होल स्क्वायर। तो दस और एक ग्यारह, ग्यारह के बटे में दो का होल स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, ये एक सौ इक्कीस के बटे में चार। तो ये वैल्यू कितने आने वाली है, पॉइंट में आने वाली है। तो जो भी आएगी वो उसका आंसर होगी, लेकिन यहाँ पर हमारा एक कोई भी ऑप्शन हमारा पॉइंट में नहीं है, इसलिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, नन ऑफ दीस। चलिए अगला क्वेश्चन है, पहले पचपन विषम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। पहले पचपन विषम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो देखिए विषम संख्याओं का औसत, विषम संख्याओं का योग कितना होता है, एन स्क्वायर। तो औसत कितना हो जाएगा, एन का भाग दे देंगे तो एन से एन कट गया, तो करेक्ट आंसर हमारा कितना हो जाएगा, एन। और संख्याएं हैं कितनी, पचपन, तो आंसर कितना हो जाएगा, पचपन। इसको हम ऐसे भी देख सकते हैं कि पचपन विषम संख्याओं का है ना, तो पहली विषम संख्या क्या है, एक, दूसरी विषम संख्या क्या है, तीन, तीसरी विषम संख्या क्या है, पाँच। तो पचपनवीं विषम संख्या क्या होगी, देखिए ये क्या है, ये, ये है दो का स्क्वायर माइनस वन है ना, ये है दो, अच्छा ये है two into two minus one, ये है two into three minus one. तो पचपनवीं संख्या क्या होगी, टू इंटू पचपन माइनस वन, तो कितना हो जाएगा ये एक सौ दस मतलब एक सौ नौ, ठीक है। तो पहली संख्या कितनी हो गई, पहली विषम संख्या हो गई एक, और अंतिम विषम संख्या कितनी हो गई, एक सौ नौ। तो हमें पता है कि योग वहाँ पे फॉर्मूला क्या बनता है, फर्स्ट प्लस लास्ट अपॉन में टू, तो एक और एक सौ नौ मतलब कितना, एक सौ दस बटे में दो मतलब कितना हो जाएगा, पचपन। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर कितना हो जाएगा, पचपन। तो हम इस तरीके से भी कर सकते हैं। बाकी हमें फॉर्मूला दिया ही हुआ है कि एन स्क्वायर होता है उसका योग, तो उसमें एन का भाग दे दो तो क्या आ जाएगा, औसत। तो एन से एन कट गया तो बचा कितना, केवल एक एन, और एन की वैल्यू कितनी है, पचपन। तो पचपन विषम संख्याओं का औसत कितना होने वाला है, पचपन ही होने वाला है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं।
पहले 950 विषम संख्याओं का औसत कितना होगा? तो पहले 950 विषम संख्याओं का औसत कितना होने वाला है? 950 ही होने वाला है। कहाँ गया? ये होने वाला है 950, ठीक है। फिर वैसे ही करेंगे हम एन स्क्वायर अपॉन में एन, तो एन स्क्वायर एक एन कट जाएगा, बचेगा एन, एन की वैल्यू कितनी है 950, तो औसत कितना हो गया मेरा यहाँ पर 950। अगला, प्राकृत संख्याओं में, प्राकृत संख्याओं में पहले 15 विषम संख्याओं का औसत क्या होगा? तो SSC MTS 2019 का आया हुआ क्वेश्चन है, अगर आपकी प्रैक्टिस है तो आप सीधे इसको विद इन एक सेकंड के अंदर 15 देख के इसको टिक कर देंगे, है ना, क्योंकि विषम विषम संख्याओं का औसत पूछा तो विषम संख्याओं का योग एन स्क्वायर, उसमें एन का भाग दे दो, एन से एन कट जाता है तो आंसर कितना आता है एन। तो विषम संख्याओं का प्रथम एन विषम संख्याओं का औसत एन ही होता है, तो प्रथम 15 विषम संख्याओं का औसत कितना होगा? 15 ही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। प्रथम 55 सम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो सम संख्याओं के औसत योग का फॉर्मूला क्या है? एन एन प्लस वन क्या हो जाएगा उनका योग? एन एन प्लस वन, ये हो गया योग। हम क्या करेंगे इसमें योग में एन का भाग देंगे तो औसत आ जाएगा, तो एन से एन कटना ही है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा मेरा एन प्लस वन। तो हमसे क्या पूछा है 55 सम संख्याओं का, तो 55 सम संख्याओं का औसत क्या होता है एन प्लस वन, तो 55 और एक छप्पन, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर मेरा कितना होने वाला है 56। 1000 सम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए, तो 1000 सम संख्याओं का औसत भी क्या होगा 1000 प्लस वन, मतलब कितना 1001। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर कितना होने वाला है मेरा 1001। एक से लेके पचास, एक से पचास तक की प्राकृत संख्याओं का औसत क्या है? तो देखिए जब मैं एक से लेके पचास तक की प्राकृत संख्याओं का योग की बात करता हूं तो यहाँ पर किताबों में इसको बेसिक से कैसे दिया रहता है, वो क्या करता है कि पहले, पहले एक से लेके पचास तक की प्राकृत संख्याओं का योग निकालता है और उसमें से एक से लेके दस तक की प्राकृत संख्या, एक से लेके नौ तक की प्राकृत संख्याओं का योग को क्या करता है माइनस कर लेता है। तो क्या बच जाता है हमारा दस से लेके पचास तक के प्राकृत संख्याओं का योग यहाँ पर आ जाता है। एक ये तरीका ठीक है, लेकिन ये टाइम टेकिंग है। अभी मैंने क्या देखा था कि जब संख्याएं समांतर श्रेणी में हो तो दस से लेके पचास के बीच में जो संख्याएं बनेंगी वो क्या बनेंगी दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, इस तरीके से बनेंगी, कहाँ तक पचास तक। तो सभी के बीच में अंतर कितने का है, एक एक का अंतर है। सभी के बीच में कितने कितने का अंतर है, एक एक का अंतर है। मतलब ये संख्या क्या है, ये श्रेणी कैसी बन रही है, समांतर श्रेणी है जिसका सर्वांतर क्या है, एक है। तो मैं क्या करूंगा, इसमें हम क्या करते हैं कि जब भी समांतर श्रेणी हो तो वहां पर हमें क्या करना है कि औसत जो योग कैसे निकलता है, एन एन अपॉन में टू ए प्लस एल ये होता है योग। और इसमें क्या करते हैं हम, एन का भाग दे देते थे तो क्या आ जाता है औसत। तो एन से एन कट गया, तो हमें औसत निकालने के लिए, समांतर श्रेणी का औसत निकालने के लिए हम क्या करते हैं, फर्स्ट प्लस लास्ट अपॉन में टू, है ना, पहला पद धन अंतिम पद बटे दो। तो यहाँ पर पहला पद कितना है हमारा दस, अंतिम पद कितना है पचास बटे में दो, तो दस और पचास कितना हो गया साठ, साठ बटा दो, मतलब करेक्ट आंसर मेरा कितना हो जाएगा तीस। करेक्ट आंसर यहाँ पर हमारा कितना होने वाला है, करेक्ट आंसर हमारा यहाँ पर होने वाला है तीस, है ना। तो अगला क्वेश्चन करते हैं हम, सत्ताईस से तिरासी तक की प्राकृत संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। तो फिर वही हो गया, सत्ताईस से तिरासी की प्राकृत संख्याएं हैं, तो यहाँ पर सत्ताईस से सत्ताईस, अट्ठाईस से लेकर ऐसे करते करते तिरासी तक होगा। तो हमें क्या करना है, फर्स्ट प्लस लास्ट अपॉन में टू, तो सत्ताईस और तिरासी कितना हो गया सौ, एक सौ दस के बटे में दो, तो एक सौ दस के बटे में दो मतलब कितना पचपन। तो करेक्ट आंसर मेरा यहाँ पर कितना होने वाला है पचपन। करेक्ट आंसर कितना होने वाला है पचपन। तो इस तरीके से हम प्राकृत संख्याओं का योग ज्ञात कर सकते हैं, उनका औसत ज्ञात कर सकते हैं। ग्यारह से लेकर सत्रह तक विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, तो विषम संख्याएं भी क्या है, एक प्रकार की समांतर श्रेणी है। देखिए विषम संख्याएं कैसी होती हैं, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, ठीक है। ये तो सिंपल सा था, सीधे मैं इसको जोड़ के भी भाग दे देता, आ जाता आंसर। लेकिन अभी हम कॉन्सेप्ट बिल्ड कर रहे हैं अपने, तो यहाँ पर अंतर कितने कितने का है, दो दो का अंतर है सभी संख्याओं में, विषम संख्याओं में, सम संख्याओं में, सब में अंतर समान रहता है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये समांतर श्रेणी बन गई, तो हमें क्या करना पड़ेगा, प्रथम प्लस अंतिम बटे में दो, तो ग्यारह सत्रह अट्ठाईस, अट्ठाईस बटे दो मतलब कितना चौदह। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हमारा कितना होने वाला है, चौदह होने वाला है। चलिए एक हज़ार से लेके पाँच हज़ार तक की सम संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। अभी क्या होता है, ये बिना मतलब सम विषम इसमें उलझा के क्वेश्चन को कंफ्यूजिंग बनाने की कोशिश की जाती, बाकी क्वेश्चन में है कुछ नहीं। ये जितनी भी चाहे सम संख्याएं हो, चाहे विषम संख्याएं हो, चाहे प्राकृत संख्याएं दिया हो, चाहे पूर्ण संख्याएं दिया हो, ये सभी की सभी आपस में समांतर श्रेणी बनाती हैं, क्योंकि लगातार संख्याएं दी हुई होंगी तो उनमें एक एक का अंतर होगा। यदि सम और विषम दी है तो उनमें दो दो का अंतर होगा, जैसे एक तीन पाँच सात, एक से तीन दो का अंतर, तीन से पाँच दो का अंतर, पाँच से सात दो का अंतर, तो क्या बन गई है सार्वांतर दो वाली समांतर श्रेणी। तो जब भी सार-, समांतर श्रेणी बनेगी तो वहां पर हमें औसत निकालने के लिए प्रथम पद प्लस अंतिम पद बटे में दो, बस खेल खत्म, है ना। तो यहाँ पर प्रथम पद कितना है हमारा इस क्वेश्चन में, प्रथम पद कितना हमारा? एक हज़ार, अंतिम पद कितना है? पाँच हज़ार बटे में दो, तो छः हज़ार का आधा कितना हो जाएगा? तीन हज़ार। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। सात के प्रथम पांच गुणजों का औसत क्या होगा? तो सात के प्रथम पांच गुणजों का औसत क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर सात के जब हम प्रथम पांच गुणज लिखेंगे तो उसमें भी समांतर श्रेणी बनेगी और सब में अंतर कितने कितने का होगा? सात सात का ही अंतर होगा, है ना। तो जैसे हमें अंतर से कोई मतलब नहीं है, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। सात के प्रथम पांच गुणज कौन कौन से होंगे? सात, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस, ये हो गए मेरे सात के प्रथम पांच गुणज। अब हमें क्या करना है कि हमें क्या करना है, इनका क्या करना है, औसत। तो औसत ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, प्रथम अंतिम प्लस प्रथम बटे में दो, तो पैंतीस और सात बयालीस, बयालीस बटे दो मतलब कितना, इक्कीस। करेक्ट आंसर मेरा यहाँ पर कितना होने वाला है, इक्कीस होने वाला। देखिए अभी मैं एक आपको थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट भी बता देता हूँ। मान लो इन सभी संख्याओं से मैं सात कॉमन ले लूँ तो बचेगा क्या, एक दो तीन चार पाँच। तो average में किसी संख्या का भाग देने से वो संख्या का average आ जाता है आता है। तो चाहे हम गुणा करें चाहे भाग करें, average में कोई वही का वही फर्क पड़ जाता है। जैसे प्रत्येक संख्या से पाँच घटाया तो average भी पाँच कम हो जाएगा, प्रत्येक संख्या में दो का गुणा किया तो average में भी दो का गुणा होगा। अब प्रत्येक संख्या में मैंने सात क्या किया है, यहाँ पर कॉमन लेके इन संख्याओं का औसत देखें तो इन संख्याओं का औसत कितना हो जाएगा, पाँच और एक छः, छः में दो का भाग दिया तीन। अब मैंने क्या किया था, सात कॉमन लिया था, तो तीन में अगर मैं सात का गुणा कर दूं तो average कितना हो जाएगा, इक्कीस। तो करेक्ट आंसर मेरा कितना हो जाएगा, इक्कीस। जब यहाँ पर बड़ी बड़ी संख्याएं दी हुई रहती हैं तो हमें संख्या बनाने की बजाय हम क्या करेंगे, पाँच दिया है तो एक से पाँच कर लेंगे, है ना। जैसे मान लो बोल देता कि सात के प्रथम क्वेश्चन, यहाँ पर आप एक क्वेश्चन को करना कि सात के प्रथम, सात के प्रथम चार सौ तेईस गुणजों का औसत ज्ञात कीजिए। तो 423 गुणजों का औसत ज्ञात करना था, तो मैं क्या करूंगा, सीधे एक और 423 मिलके कितना हो जाएगा 424, 424 का आधा कितना हो जाएगा 212, और उसमें कर लूंगा मैं सात का गुणा, तो मेरा क्या आ जाएगा, आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरीके से भी कर सकते हैं। अभी नहीं तो मेरे को क्या करना पड़ता, पहले 423 में मैं सात का गुणा करता, अंतिम पद निकालता, फिर उसमें प्रथम पद सात को जोड़ता, फिर उसमें क्या करता मैं दो का भाग देता, तो वहाँ पे संख्याएं थोड़ी बड़ी हो जाती और कम से कम कुछ नहीं तो मेरे पाँच से दस सेकंड मेरे वहाँ पर एक्स्ट्रा लगते, है ना। तो पाँच से दस सेकंड का मतलब क्या है, जी के जी एस के दो क्वेश्चन। प्राकृत संख्याओं में छः के पहले आठ गुणज का औसत ज्ञात कीजिए। देखिए तो छः के पहले आठ गुणज का औसत ज्ञात करना है ना, तो मैं क्या करूंगा, आठ मतलब आठ और एक नौ, नौ बटे में दो मतलब कितना साढ़े चार, और इसमें कर लूंगा मैं छः का गुणा, तो छः चौके चौबीस और छः का आधा कितना तीन, तो चौबीस और तीन मिलके कितने हो जाएंगे सत्ताईस। तो करेक्ट आंसर मेरा यहाँ पर कितना हो गया सत्ताईस। तो मैंने वहां पे इस कॉन्सेप्ट को यूज किया जो मैं अभी आपको समझा रहा था, तो ना मुझे आठवां गुणज निकालना पड़ा, ना उसमें छः को जोड़ के दो का भाग देना पड़ा, मैं अपने आंसर पर आ गया। ठीक है, तो अभी देखिए यहाँ पर मैं क्या करना पड़ता, आठ गुणज मतलब कौन सा अड़तालीस होता और प्रथम पद क्या बनता छः, अड़तालीस और छः कितने होते चौवन, चौवन में फिर दो का भाग देता तो मैं कितना आ जाता सत्ताईस। ठीक है, तो अभी तो देखिए ये क्या है छोटी छोटी संख्या है अड़तालीस है, लेकिन अभी कोई बड़ी संख्या बन जाती तो वहाँ पे हमारा टाइम टेकिंग थोड़ा सा क्वेश्चन तो बन ही जाता है। तो इसलिए हमें क्या करना है, इस कॉन्सेप्ट को यूज करना है। प्रथम आठ बोला तो छः सबसे कॉमन ले लो, बाकी के बचे हो गए आठ, आठ और एक नौ, नौ बटा दो साढ़े चार, साढ़े चार में छः का गुणा छः चौके चौबीस, आधे का गुणा तीन, चौबीस और तीन सत्ताईस। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आ गया, अब अभी देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सा हमारे कॉन्सेप्ट से जल्दी सॉल्व होगा कि ग्यारह के पहले पंद्रह गुणजों का औसत क्या है। तो पंद्रह गुणज बोला ना, तो पंद्रह और एक कितना हो जाएगा सोलह, सोलह बटे दो मतलब कितना आठ, और आठ में हम कर लेंगे ग्यारह का गुणा, तो कितना हो जाएगा करेक्ट आंसर है हमारा यहाँ पर अट्ठासी, जो हमारे ऑप्शन में नहीं दिया हुआ। लेकिन यदि हम मेरे को इसी को अब बेसिक से करना होता, बेसिक से मतलब फॉर्मूले से करना होता, तो पहले मैं ग्यारह का पंद्रहवा गुणज निकालता, तो ग्यारह में पहले मुझे पंद्रह का गुणा करना पड़ता, तो ग्यारह में पंद्रह का गुणा करो कितना आ जाता है एक सौ पैंसठ। फिर मैं क्या करता, पहला पद कितना है ग्यारह, अंतिम पद कितना बना एक सौ पैंसठ, इन दोनों को जोड़ता तो एक सौ पैंसठ में ग्यारह जोड़ते तो आता एक सौ छिहत्तर, फिर उसमें दो का भाग देता तो कितना आता अट्ठासी, तब मेरा average आता। तो यहाँ देखिए तीन स्टेप में हो गया, यहाँ पे थोड़ा सा मुझे कैलकुलेशन करना पड़ा और बड़ी कैलकुलेशन करना। अब ये पंद्रह की जगह मान लो एक सौ पंद्रह या दो सौ पंद्रह या चार सौ पैंतालीस इस तरीके की बड़ी संख्याएं होती तब फिर कैलकुलेशन और ज़्यादा बढ़ जाता। ठीक है, तो यहाँ पर हमें इस मेथड को यूज़ करना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, तीस लगातार तीस लगातार प्राकृत संख्याओं का औसत पंद्रह दशमलव पाँच है, इसमें अगली छह संख्याएं मिला देने के बाद नया औसत क्या होगा। ये जो हमें दिया हुआ है डेटा की औसत पंद्रह दशमलव पाँच है, ये फालतू हमें कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है। अभी देखिए हमें ये बोलता कि तीस प्राकृत संख्याएं हैं, इसमें अगली छह संख्याएं और मिला दें तो नया औसत क्या होगा। तो तीस संख्याओं में आप अगली छह संख्याएं और मिला दोगे तो प्राकृत संख्याएं कितनी हो जाएंगी छत्तीस। तो पहली प्राकृत संख्या क्या है एक, और अंतिम छत्तीसवीं प्राकृत संख्या क्या है छत्तीस। अब हमसे बोला इनका औसत ज्ञात करो, तो क्या करूंगा मैं फर्स्ट प्लस लास्ट अपॉन में टू, तो छत्तीस और एक सैंतीस, सैंतीस बटे दो, सैंतीस बटे दो मतलब कितना साढ़े अठारह। तो करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा मेरा अठारह दशमलव पाँच। ये जो बीच की बात है वो बिना मतलब कंफ्यूज करने के लिए दी गई है। करेक्ट आंसर मेरा यहाँ पर हो गया है अठारह दशमलव पाँच।
इसमें बोल रहा है कि देखिए 40 सतत प्राकृत संख्याओं का औसत 25 है, यदि इसमें अगली 10 संख्याओं को और शामिल कर लिया जाए तो ये 25 वाला जो डेटा है ये काय के लिए दिया है हमें, कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है। अभी हमें क्या करना है कि 40 संख्याएं हैं, अभी उसमें 10 संख्याएं और शामिल हो जाएं तो टोटल कितनी संख्याएं हो जाएंगी 50। तो पहली संख्या कितनी हो जाएगी 1 और अंतिम संख्या कितनी हो जाएगी 50। अब क्या करूंगा मैं, इन दोनों को जोड़ के 2 का भाग दूंगा, तो 50 और 1 कितना हो गया इक्यावन, इक्यावन में 2 का भाग दूंगा मतलब आंसर कितना आने वाला है मेरा 25.5, जो इन तीनों ऑप्शन में नहीं है। तो मेरा यहाँ पर करेक्ट आंसर कितना होने वाला है 25.5, मतलब नन ऑफ दीस। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। पांच लगातार सम संख्याओं का औसत m है, पांच लगातार सम संख्याओं का औसत m है, यदि इसमें अगली 10 सम संख्याओं को शामिल कर लिया जाए तो 10 संख्याओं का तो 10 संख्याओं का औसत कितना होगा, है ना। देखिए जैसे देखिए जब भी पांच सम पांच सम संख्याओं का औसत की बात करते हैं तो हमेशा औसत क्या होती है, बीच वाली संख्या होती है। तो मैंने देखिए पांच संख्याएं ले लिया, जैसे 1 2 3 4 और 5। तो यहाँ पर जैसे ये सब सम, सम संख्याएं हैं तो सम संख्याओं के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, इसको 2 4 6 8 और 10, ठीक है। तो ये वाली संख्या क्या हो गई मेरी, औसत हो गई, तो m की वैल्यू हो गई ये। अब बोला इसमें अगली 10 संख्याओं को और शामिल कर लेते हैं हम, ठीक है। तो टोटल संख्याएं कितनी हो गई यहाँ पर, देखो 5 संख्याएं ये थी और 10 संख्याएं ये हो गई, तो टोटल मेरे पास संख्याएं हो गई हैं 15। टोटल मेरे पास संख्याएं हो गई हैं 15। तो 15 संख्याओं में औसत कौन सी होगी, आठवीं संख्या होगी। आठवीं संख्या क्यों औसत होगी, क्योंकि इसके इस तरफ हो जाएंगी 7 और इसके इस तरफ हो जाएंगी 7, तो बीच में कौन सी संख्या आने वाली है, आठवीं संख्या आने वाली है। तो पांचवी संख्या का, पांचवी संख्या थी 10, तो छठवीं संख्या कितनी हो जाएगी 12, सातवीं संख्या कितनी हो जाएगी 14 और 5 6 7 और आठवीं संख्या कितनी हो जाएगी 16। तो देखिए जब 6 का मान m है तो 16 का मान कितना होगा, 6 और 10 मिलके 16 होते हैं ना, तो m में भी कितना जुड़ जाएगा, 10 जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे मेरा औसत कितना होने वाला है, m प्लस टेन। तो यहाँ पे मेरा आंसर कितना हो जाएगा, m प्लस टेन, ठीक है। इस तरीके से हमको थोड़ा सा ये नॉलेज भी यूज़ करना पड़ता है हमारा कि जो बीच की जो संख्याएं होती हैं वो हमारा औसत होती हैं, वो आपस में बढ़ जाती हैं। तो यहाँ पर अभी ये था कि संख्याएं विषम संख्याएं थी तो बराबर बराबर बढ़ गई, तो क्यों हम ज़बरदस्ती अपने बेसिक का इस्तेमाल करें, यहाँ पर हम अपना कॉमन सेंस का यूज़ करके फटाक से इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो आज के हमारे इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं और अब ये हमारा average का चैप्टर ख़त्म हो गया। नेक्स्ट हम टाइम एंड वर्क का चैप्टर शुरू करेंगे और उसको भी कोशिश करेंगे कि 2 से 3 वीडियो में सारे टाइप कवर हो जाएं हमारे। तो यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है, कंटेंट अच्छा लगता है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you.